Hello friends and my students, in this video I am going to explain a very important rule related to spoken English. Spoken English में आपने अक्सर एक दूसरे को यह कहते हुए सुना होगा कि मुझे उस काम को करने में इतना समय लगता है, मुझे वहाँ जाने में इतना समय लगा, या मुझे इस काम को करने में इतना समय लगेगा, या तुझे इस काम को करने में इतना समय लगना चाहिए। इन सब बातों को आपने कहते हुए सुना होगा। तो यहाँ बात मैं कर रहा हूँ कि किसी काम को करने में जो समय लगता है उसे हम किस तरीके से इंग्लिश में एक्सप्रेस करते हैं, आज उन्हीं बातों को मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो देखिए, किसी काम को करने में लगने वाला जो समय है वो किस तरीके से एक्सप्रेस किया जाता है इंग्लिश में, उसका एक पैटर्न है और वो पैटर्न है इट प्लस टेक। जो टेक वर्ब है आपकी, ये अकॉर्डिंग टू टेंस और स्टेटमेंट, जो भी स्टेटमेंट आप बोल रहे हो उसके अकॉर्डिंग या टेंस के अकॉर्डिंग यूज होती है ये वर्ब टेक। इट आएगा, फिर टेक, टेक के बाद सब्जेक्ट इन ऑब्जेक्टिव फॉर्म, यानी जो सब्जेक्ट है सेंटेंस में वो यूज तो होगा बट वो ऑब्जेक्टिव फॉर्म में यूज होगा। फिर उसके बाद टाइम का यूज करोगे आप, फिर टू और फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, और लास्ट में फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के बाद सेंटेंस का जो नेक्स्ट पार्ट है यानी बचा हुआ जो पार्ट है वो उसके बाद आ जाएगा। तो ये पैटर्न है, इस पैटर्न के अकॉर्डिंग आप इस टाइप के सेंटेंसेस को बनाते हैं। तो पहले देखते हैं प्रेजेंट में जो सेंटेंसेस बोले जाते हैं उनको किस तरीके से आप इंग्लिश में बनाते हो। तो कुछ एग्जाम्पल्स मैंने लिए हैं, उनको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल, ग्रामर सीखने में तीन महीने लग जाते हैं। ग्रामर सीखने में तीन महीने लग जाते हैं। तो it takes three months to learn grammar. यहाँ पे जो आपने टेक है वो प्रेजेंट टेंस के अकॉर्डिंग टेक्स का यूज़ आप करोगे। तो ग्रामर सीखने में तीन महीने लग जाते हैं, it takes three months to learn grammar. फिर है दूसरा सेंटेंस एग्जाम्पल के रूप में, एक छोटा घर बनाने में लगभग दो महीने लग जाते हैं। It takes about two months to build a small house. Third example, मुझे खाना बनाने में एक घंटा लगता है। मुझे खाना बनाने में एक घंटा लगता है, या मैं खाना बनाते बनाने में एक घंटा लेता हूँ, इस तरीके से भी आप बोल सकते हो। तो इसका इंग्लिश में सेंटेंस क्या होगा, it takes me an hour to make food.
नेक्स्ट एग्जाम्पल, उसे साड़ी पहनने में 20 मिनट लगते हैं, तो it takes her 20 minutes to wear a sari. ऐसा ही कुछ और एग्जाम्पल्स हैं, जैसे मुझे यहाँ पहुँचने में 5 मिनट लगते हैं, तो it takes me 5 minutes to reach here. कानून व्यवस्था सुधारने में कोई समय नहीं लगता, it takes no time to improve law and order. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंसेस के थे, और इन एग्जाम्पल्स में हमने सीखा कि जब किसी काम को करने में जो समय लगता है उसे हम किस तरीके से प्रेजेंट में एक्सप्रेस करते हैं। अब अगर पास्ट में इन्हीं बातों को बोलना हो तो किस तरीके से बोलेंगे, तो पास्ट में इस पैटर्न में जो टेक वर्ब है उस टेक की जगह हम टुक यूज़ करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं पास्ट के ताकि सेंटेंसेस को अच्छी तरीके से समझ सकें। तो फर्स्ट एग्जाम्पल है, ग्रामर सीखने में मुझे 3 महीने लगे। ग्रामर सीखने में मुझे 3 महीने लगे। It took me 3 months to learn grammar. Second example, उसे पत्र सुनाने में 10 मिनट से ज़्यादा लगे। It took him more than 10 minutes to read out the letter. Third example, गेहूं पीसने में जरा सी देर लगी। It took a little time to grind wheat. Fourth example, मुझे इस किताब को पढ़ने में 3 घंटे लगे। It took me 3 hours to read this book. Fifth example, उसे इस मुकाम को हासिल करने में कई वर्ष लगे। It took him many years to achieve this milestone. तो इस तरीके से हम पास्ट में अगर हम ये एक्सप्रेस करना चाहते हैं कि किसी काम को करने में हमें कितना समय लगा, तो इस तरीके से हम एक्सप्रेस कर सकते हैं। इसी प्रकार अगर हम फ्यूचर में किसी समय को बताना चाहते हैं कि इस काम को करने में हमें इतना समय लगेगा या उस काम को करने में हमें इतना समय लगेगा, तो उसको कैसे बोलते हैं, तो उसके लिए जो पैटर्न में टेक वर्ब है उस टेक वर्ब की जगह हम विल टेक का यूज़ करते हैं। विल टेक, विल टेक का यूज़ हम करेंगे इस टेक की जगह पे। कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं ताकि हम अच्छी तरीके से उन सेंटेंसेस को समझ सकें। तो देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल, तुम्हें प्रार्थना पत्र पढ़ने में मुश्किल से 1 मिनट लगेगा। तुम्हें प्रार्थना पत्र पढ़ने में मुश्किल से 1 मिनट लगेगा। इसको आप इंग्लिश में क्या बोलोगे? It will take you hardly 1 minute to go through the application. Second example, तुम्हें स्टेशन पहुंचने में कम से कम 10 मिनट लगेंगे। तुम्हें स्टेशन पहुंचने में कम से कम 10 मिनट लगेंगे। तो it will take you at least 10 minutes to reach the station. It will take you at least 10 minutes to reach the station.
इसी टाइप से थर्ड एग्जाम्पल है, पिंकी को कपड़े धोने में कम से कम दो घंटे लगेंगे। It will take Pinky at least two hours to wash the clothes. Third example हो गया आपका। फोर्थ एग्जाम्पल, मुझे अपना काम समाप्त करने में एक घंटा और लगेगा। तो it will take me one more hour to finish my work. Next example, मुझे इंग्लिश सीखने में छः महीने से अधिक समय लगेगा। It will take me more than six months to learn English. I hope you have learned all the rules which I have explained you in this video. Next video जो मेरा कल आएगा, इसका सेकंड पार्ट जो होगा, ये तो पार्ट वन है। पार्ट वन में मैंने ज़्यादा इसको लेंथ ही नहीं रखा वीडियो को, तो पार्ट टू में मैं आपको इसके कुछ और सेंटेंसेस जिसमें हम मॉडल वर्ब का यूज़ करके सेंटेंसेस को बोलते हैं। जैसे मान लीजिए हमें बोलना है कि तुम्हें इस काम को करने में इतना समय लगना चाहिए, या उसे उस काम को करने में इतना समय लगना चाहिए, या मुझे इस काम को करने में इतना समय लगता, तो इन सब बातों को हम कैसे इंग्लिश में एक्सप्रेस करेंगे, कैसे बोलेंगे, ये बातें मैं कल आपको सेकंड पार्ट में, इस वीडियो के सेकंड पार्ट में बताऊंगा। तो don't forget to watch this video. Thanks, thanks a lot for watching this video.